अस्सलाम वालेकुम chapter three Keltenborne second part normal physiological end feel. Her joint जो होता है उसका कैरेक्टरिस्टिक एंड फील होता है, डिपेंड करता है उस जॉइंट के एनाटॉमी क्या है, किस डायरेक्शन में उसके मूवमेंट टेस्ट कर रहे हैं, वेरी करता है इंडिविजुअल के साथ, किस चीज़ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, उसकी एज, बॉडी टाइप, बिल्ड के ऊपर। First significant resistance to passive movement हमें जब मिलता है फर्स्ट स्टॉप, उसके बाद हमने हल्का सा एडिशनल स्ट्रेच अप्लाई करना होता है ताकि पता चल जाए एंड फील के नेचर क्या है, इधर it is soft, firm और हार्ड। अब जो सॉफ्ट एंड फील होता है वो सॉफ्ट टिश्यू जब अप्रॉक्सीमेट होते हैं जैसे नी फ्लेक्शन में, तब हमें मिलता है कोई भी normal soft tissue end feel नहीं मिलता स्पाइन में। ये बात आपने याद रखनी है। फर्म एंड फील जो होता है वो कैप्सूल या फिर लिगामेंटस स्ट्रेचिंग का वजह से होता है, जैसे कि हम रियल लेटरल रोटेशन करते हैं ह्यूमरस और फीमर की तो हमें वो मिलता है, या जनरल स्पाइन फ्लेक्शन में, स्पाइन कपल्ड मूवमेंट्स में मिलता है। Normal capsule end feel less firm होता है और नॉर्मल लिगामेंटस एंड फील ज़्यादा फर्म होता है। हार्ड एंड फील तब मिलता है जब ये बोन या कार्टिलेज मिलती है, जैसे एल्बो एक्सटेंशन और फ्लेक्शन में, और ज़्यादातर स्पाइन नॉन कपल मूवमेंट्स में। तीनों टाइप का एंड फील जो है उसकी इलास्टिक क्वालिटी होती है वेरिंग डिग्री की। जब ओवर प्रेशर रिलीज़ करेंगे जॉइंट जो वापस फर्स्ट स्टॉप पे या फिर स्लैक में चला जाएगा, मतलब कि ग्रेड टू रेंज में। नॉर्मल एंड फील जो है पेन फ्री होता है, इस चीज़ का आपने ख्याल करना है। पैथोलॉजिकल एंड फील जो है वो एक और क्वालिटी होती है, जैसे कि स्कार टिश्यू इम्पार्ट्स करता है firmer less elastic end feel. Pathological end feel जो है लेस इलास्टिक होता है, अगर मूवमेंट जो है रीबाउंड वापस नहीं आई है फर्स्ट स्टॉप पे जब प्रेशर हमने रिलीज़ किया है, उस टाइप के एंड फील को हम कहेंगे पैथोलॉजिकल या abnormal end feel. Muscle spasm जो है वो ज़्यादा इलास्टिक और less soft end feel produce करता है। शॉर्ट एंड कनेक्टिव टिश्यू जैसे फेशिया, कैप्सूल, लिगामेंट्स हो गए, उनका firmer less elastic end feel होता है। इंटरआर्टिकुलर स्वेलिंग का सॉफ्ट रेजिस्टेंस होती है जस्ट बिफोर या फिर एंड फील से पहले। जब लिगामेंट लेक्सिटी हो जाएगी आपको फाइनल स्टॉप लेटर जाके रेंज ऑफ मूवमेंट में मिलेगा और सॉफ्टर एंड फील मिलेगा then normal. उसके बाद presence of abnormal movement quality जैसे कि हाइपर या हाइपर मोबिलिटी मिलती है नॉर्मल एंड फील के साथ, वो ज़रूरी नहीं है कि किसी पैथोलॉजिकल होता है, पैथोलॉजिकल मूवमेंट जो है वो प्रेजेंट हो सकती है सिम्टम्स के साथ भी और नॉर्मल एंड फील के साथ भी। पेशेंट जो है वो गार्ड करता है अगेंस्ट एंड फील टेस्टिंग, या फिर कह देता है कि आप उनके ट्रू एंड फील तक नहीं पहुँचे लेकिन उससे पहले उस मूवमेंट को स्टॉप करवा देते हैं। इस टाइप के एंड फील को हम कहते हैं empty end feel. Empty end feel जो है स्वेयर पे उनका रिस्पॉन्स होता है, स्वेयर मसल स्पेजम का हो सकता है या सेकेंडरी हो सकता है इस कंडीशन में, जैसे फ्रैक्चर हो गया, एक्यूट इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस या फिर साइकोजेनिक हो सकता है इन ओरिजिन। ये भी पॉसिबल होता है सेम जॉइंट के लिए कि उसमें नॉर्मल एंड फील हो एक मूवमेंट की डायरेक्शन में और पैथोलॉजिकल दूसरी डायरेक्शन में। Indication contra indication for treatment base करती है एंड फील फाइंडिंग्स के ऊपर जो हमने अप्लाई करनी होती है इम्पेयर मूवमेंट डायरेक्शन में, जैसे कि hard in elastic end feel जो है वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है ग्रेड थ्री स्ट्रेच मोबिलाइजेशन में उस डायरेक्शन में। पैथोलॉजिकल एंड फील जो सटल हो सकता है, अपेरेंट हो सकता है उसी प्रैक्टिशनर को जिसके पास स्किल्स होंगे सिम्टोमेटिक जॉइंट जो है उसका नॉर्मल रेंज ऑफ मूवमेंट होती है नए नए प्रैक्टिशनर के लिए, लेकिन एक्सपीरियंस जो है वो उसको डिस्कवर करेंगे वो नॉर्मल एंड फील है। नोविस प्रैक्टिशनर जो है उसको इमीडिएट और केयरफुल कंपैरिजन की ज़रूरत है नॉर्मल जॉइंट के साथ, ताकि उसको पैथोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक पता चल सके एंड फील का। उसके बाद है ट्रीटमेंट ऑफ फंक्शनिंग टेस्ट। इसमें एक्टिव और पैसिव रोटेटिव मूवमेंट करवाता है। एक्टिव मूवमेंट जो है उसमें पेशेंट कोऑपरेशन चाहिए, अपर और लोअर मोटर न्यूरॉन की इंटेग्रिटी चाहिए, नॉर्मल मसल और जॉइंट फंक्शन चाहिए। क्विकली प्रोवाइड करती है हमने इंडिकेशन ऑफ लोकेशन और टाइप ऑफ डिसफंक्शन, उसके साथ उसकी सिवियरिटी बता देती हैं। एक्टिव मूवमेंट जो है वो स्ट्रेस करती हैं जॉइंट को भी, सॉफ्ट टिश्यू को भी। कोई भी पॉजिटिव फाइंडिंग इंटरप्रेट करनी है हमने एडिशनल टेस्ट करते हुए, स्पेशली पैसिव मूवमेंट टेस्टिंग करते हुए हमने कोई भी फाइंडिंग जो है उसको इंटरप्रेट करना है। पैसिव मूवमेंट एबिलिटी होनी चाहिए कि हमने फील करना और देखना पैसिव मूवमेंट। ये स्पेसिफिक सिग्निफिकेंस होती है इसकी ओएमटी में, क्योंकि हल्की सी ऑल्ट्रेशन इसमें मिलती है नॉर्मल और ये क्लू देती है हमारी डायग्नोसिस को। एक और ऑब्जेक्टिव होता है पैसिव मूवमेंट का कि हम असेस कर सकें कि रेंज ऑफ मूवमेंट जो है वहाँ हाइपर मोबिलिटी हुई है या हाइपर मोबाइल है। दो जनरल कैटेगरीज होती हैं एक्टिव और पैसिव रोटेटिव जॉइंट मूवमेंट की, जो हम यूज़ कर सकते हैं ताकि डिफरेंट पर्पज़ जो है उसके लिए यूज़ करें। ओएमटी वैल्यूएशन में वो क्या है, सबसे पहले स्टैंडर्ड या एनाटॉमिकल मूवमेंट जैसे flexion, extension, side bending, rotation, ये कार्डिनल प्लेन में होती हैं, डिफाइन एक्सिस के अराउंड होती हैं। मेजरमेंट के लिए और एसिमेट्रीज़ को जानने के लिए, कोई भी डिस्टर्बेंस आया मूवमेंट क्वालिटी में उसको जानने के लिए यूज़ करते हैं। ये मूवमेंट स्टैंडर्ड होती हैं, जनरली रिकग्नाइज होती हैं, फैसिलिटेट करती हैं communication between therapist and physician. फिर होती है कंबाइन या फंक्शनल मूवमेंट, कपल और नॉन कपल स्पाइनल मूवमेंट्स होती हैं, मल्टीपल एक्सिस के अराउंड होती हैं, मल्टीपल प्लेन्स में होती हैं। हमें अलाउ करती हैं कि हम स्ट्रेस कर सकें वेरियस टिश्यूज़ को, स्ट्रक्चर्स को, यूज़फुल होती हैं समझने में और एनालाइज करने में कि मैकेनिज्म क्या है इंजरी का और रिप्रोड्यूसिंग हो रहे हैं पेशेंट के चीफ कंप्लेन या नहीं। चेंजेस इन क्वांटिटी और क्वालिटी मिल सकते हैं रोटेटिव मूवमेंट किस वजह से, क्योंकि लीजन है जॉइंट के अंदर या उसके इर्द गिर्द के सॉफ्ट टिश्यूज़ में, और ये बताती हैं कि अपने आप में मैनिफेस्टेशन होती है पेनफुल आर्क की, कैप्सुलर पैटर्न की, मसल शॉर्टनिंग की। फिर painful arc it is important both for viva and for paper point of view. Pain जब भी हमें किसी भी रेंज में पेन मिल सकता है एक्टिव या पैसिव मूवमेंट में, जो परसीज हो जाएगा और उसके बाद कोई भी पेन नहीं मिलेगी, एक आर्क मतलब मिलेगी, उस आर्क को उसने नाम दे दिया है पेनफुल आर्क का नाम। अकॉर्डिंग टू सेरेक्स ने ये डेफिनेशन दी थी। पेनफुल आर्क जो है वो पेन सेंसिटिव टिश्यू जो है वो बताती है कि जो पेन सेंसिटिव टिश्यू था वो स्क्वीज़ हो गया था हार्ड बोन्स के दरमियान, जिसकी वजह से जो है उस एरिया में पेन मिलती है उस आर्क में, उसकी रेंज में उसका नाम उसने दे दिया पेनफुल आर्क। डेविएशन हो सकती है नॉर्मल पाथ ऑफ मूवमेंट्स में, हम हम अटैम्प्ट करते हैं पेशेंट ताकि उसको जो है अवॉइड कर सकें पेन को। इसके नॉर्मल एग्जांपल है जैसे हमें जो है कहीं पेन हो, हम अपने दूसरा हाथ उस पर कहीं रखते हैं, हम ऐसी मूवमेंट अवॉइड करते हैं हमें पेन हो। इसी तरह जो है जब भी हम जहाँ हमें पेन है हमने हाथ रख के उसको बचाया था या हमने अपना पोस्चर चेंज किया था, गलती से जो है वो हमारा पेनफुल पोजीशन में चला जाए तो हमें पेन होती है। उसमें क्या होता है स्क्वीजिंग होती है सॉफ्ट टिश्यूज़ की, स्ट्रक्चर्स की, इस वजह से हमें पेन होता है। सिमिलरली इसमें भी ऐसे ही होता है। ये डेविएशन हमने नोट करनी होती हैं ताकि पेनफुल आर्क को हम अवॉइड ना कर सकें।
Then is capsular pattern. अगर इंटायर कैप्सूल शॉर्टन है, जो सीरेक्स ने अपनी ज़ुबान में जिसको नाम दिया कैप्सुलर पैटर्न का, जब भी इंटायर कैप्सूल शॉर्ट होता है सीरेक्स ने उसको नाम दे दिया कैप्सुलर पैटर्न। कैप्सूल पैटर्न जो है अपने आप को बताता है कि वहाँ जो है मूवमेंट डिक्रीज हुई किसी जॉइंट के ऊपर। जब भी एक्सप्रेस करना हमने कैप्सुलर पैटर्न को, हमने जो है किस चीज़ का ख्याल करना है, फर्स्ट मूवमेंट हमने लिस्ट करनी है जो डिक्रीज़ हुई है, उसके बाद कौन सी सेकंड मूवमेंट डिक्रीज़ हुई वो लिखनी है। इसी तरह जो है इसी सीक्वेंस हमने चलना है। ये तब प्रेजेंट होता है जब पूरा कैप्सूल जो अफेक्ट हो, जैसे वहाँ कोई कंडीशन जैसे इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिक कंडीशन चल रही हो तो ये हमें मिल सकता है। Limitation of movement due to capsular shortening जो है वो ज़रूरी नहीं है टिपिकल पैटर्न फॉलो करे, सिर्फ एक पार्ट कैप्सूल का शॉर्टन हो सकता है किसी ट्रॉमा, सर्जरी, इनएक्टिविटी या फिर किसी दूसरी लोकलाइजेशन ऑफ कैप्सूल की वजह से। इन केसेस में लिमिटेशन जो है वो सिर्फ मूवमेंट के साथ आएगा, जो जिसको हम स्ट्रेच करेंगे जिस डायरेक्शन में, और वही उन्हीं की जो है वो अफेक्टेड पार्ट को लिमिटेशन वगैरह कॉज करेगा। Testing rotating movement, active spinal movement repeat करनी है सेवरल टाइम जब भी हमने ऑब्जर्व करना है फ्रॉम बैक, फ्रंट और साइड से। स्पाइनल रीजन को एग्जामिन करना है आई लेवल के ऊपर, ऑब्जर्व करने की मूवमेंट स्मूथ हुई है, वहाँ कोई एंगुलरिटी वगैरह एसिमेट्री तो नहीं है, कोई चेंज तो नहीं है पेशेंट के सिम्टम्स में, या नॉर्मल सेंसेशंस तो नहीं मिली जैसे painful. Spinal range of movement जो है वो चेंज होती है एक सेगमेंट से अगले में। कोई भी एब्रप्ट या सिग्निफिकेंट डिक्रीज है डिक्रीज आया मूवमेंट में, वो जो है वो बताएगा कि डिसफंक्शन है या।